सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद आपके आइफोन यूज करने का एक्सपीरियंस लिटरली बदल सकते हैं इन में से कुछ चेंजिस तो इस तरीके से हैं जो आपके आइफोन के अंदर एक नए capabilities को enable कर देंगे अगर आप किसी और के सामने अपना आइफोन यूज करेंगे तो सच में ये बहुत जादा cool लगेंगे इसे पहला जो important change आया है वो हाया है wallpaper को लेके जिया दोस्तों अब आप यहाँ पर wallpaper कस्टमाइज कर सकते हैं वो भी next level तरीके से example के तोर पर यहाँ पर आप इस तरीके से hold करके रखेंगे and यहाँ पर plus के option पर जाएंगे and people's पर जाएंगे ना यहाँ पर जैसे ही तो यहाँ पर अब आपके पास जो भी portrait photos होंगी वो यहाँ पर suggested में दिखा देगा people's में अब portrait photos का कमाल देखिए मालो यह एक photo है ठीक है मैं इसको wallpaper set करना चाता हूँ जूम इस तरीके से नहीं कर पाते थे जूम इन जूम आउट जो है वो pinch करके मैं इसको इस तरीके से यहाँ पर जूम इन जूम आउट कर सकता हूँ अब इसके साथ साथ यहाँ पर मैं filters भी यहाँ पर different लगा सकता हूँ क्योंकि यह portrait mode में है तो इसका background इसने यहाँ से इस तरीके से रिमूफ कर दिया यह देखिए अब मुझे जो इसका सबसे cool feature लगा ना वो यह वाला feature लगा यह वाला studio वाला यह सिरफ portrait mode में आता है अब यहाँ पर जैसी ही मैं इस पर click करो ना अब लेकिए क्या जबर्दस वालपेपर लग रहा है भाई मैंने इसमें कोई third party application का use नहीं किया है जी हां दोस्तों यह आपको real life में आप देखोगे ना क्या मस्त वालपेपर लग रहा है सच्छु में बहुत बढ़िया लग रहा है प्लस इसके साथ-साथ यहां पर आप और भी चीज़े ट्राय कर सकते हो जैसे यह पूरा पूरा black and white है तो black and white पर क्लिक करेंगे और black and white में आ जाएगा और इस तरीके से यहां पर जिए जो colors ना इन colors को भी आप यहां पर चेंज कर सकते हैं मैं ने green 79 या फिर मॉन लीके इसका background colors चेंज करने चाहतह। और फिर यहां से उठाके अगर मैं black कर देका its kinda background spoiling और लग और पर यह रहा है और इसके साथ-साथ next जो पर आया है वाल पेपर के अंदर ही प्लस पर जाएंगे आप लाइव फोटो जियां दोस्तों को आप लगा सकते हैं ऐसा लगीगा कि वह जब फोन ओपन करेंगे वह फोटो चल रही है जैसा कि मैं यहां पर दिखाता हूं जैसे कि आप मैं इस पर क्लिक करता हूं यह मेरी ला आपको देखने को मिलेगा के अंदर इस तरीके से यह जो निया वाल पेपर आने इसके अंदर एक आया है इफेक्ट डैप्थ इफेक्ट जियां दोस्तों यह डैप्थ इफेक्ट अगर आप आफ कर देंगे तो यह विजट इसके ऊपर दिखेंगी जब डैप्थ को आन कर इस तरीके से इस डैप्थ के पीछे चूप जाएगी तो इससे फायदा होगा कि जितने भी आपके डैप्थ वाले वाल पेपर सेना वहां पर आप सेट कर सकते हैं जब भी फून आएगा ना तो इस तरीके से कितना कूल लग रहा है और आप देखोगी कितना मस्त कॉन्टे को सिंप्ली कॉल मं जाना है कुछ इस तरीके से एंड यहां पर इस बंदे का कॉंटक्ट सर्च कर लें अजिकरों को से लिए मैं पर इस वाली फोटो को सलैक्क कर लूँ गा सब्सक्राइब कर सकता हूं बहुत अच्छा लग रहा है यहां पर मैं इसको डन कर दूँगा यहां पर मैं जैसे ही इसको डन करूँगा यह सेव जाएगा एंद मुझे प्रिव्यू भी दिखाएगा कि ऐसा दिखेगा मस्त लग रहा है कंटीन्यू पर क्लिक करेंगे एंड इसके बाद न अब यह कॉंटेक्ट की ऊपर फोटो आती ह यहां पर स्क्रीन शॉट्स के अंदर भी बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिलेंगे लाइट एड स्टिकर पर क्लिक करेंगे न तो यहां पर आप इमोजी अपने कस्टम स्टिकर आंग कर सकते हैं लाइक मैं मैं इमोजी आड करके दिखाता हूं तो इस तरीके साब कर सकते हैं इसको प्लस करके रखेंगे डिलीट कर सकते हैं ठीक है यह इमोजी आड करने का ऑप्शन आ गया है अब दुबारा से एड ऑप्शन पर जाता हूं तो आप देखोगे यहां पर शेप एड करने का भी ऑप्शन आ चुका है पहले यह शिकायत थी कि भाई मुझे आप भरो या कुछ शेप जो है वह इसमें आ चुकी है अब देखोगे कि औरशी आउसरी का भी एक नए फीचर आ चुका है मतलब यह अगर इमोजी के अलावा अगर आप यह तरीगे से इसकी स्क्रीन शोर्ट की ओपेसिटी भी चेंज कर सकते हैं का मन इससे भी नहीं बड लिए प्लस प्लस आप्शन पर जाऊंगा इंड यहां पर जाऊंगा इस वाले पर एड़ करो यहां पर मैं अपने मन पसंद के चर्ण यहां दोस्तो बना सकता हूं जैसे कि आपको तक फोटों करता हूं यह देखीए इसने आटमेटिकली की स्टीकर बना दिया इस चीज का कि पोटोस में यहाँ पर अब आप टू फिंगर से जिल दोस्तों कर सकते हैं कुछ इस तरीके से एंड इंस्टेंटली क्रॉप कर सकते हैं यहाँ दोस्तों डन पे क्लिक करेंगे एंड यह पर ही क्रॉप हो जायेगी इसके साथसा जो नेच्ट चीज आ है वो किये आपने अब यहां पर क्रॉप को ओप्शन आजाएगा यह रहा एंद इसको होल्ड करके रखेंगे ना अब यहां पर आप के पास बहुत सरा option कि क्लिक करेंगे ना जैसे ही option पर क्लिक करेंगे तो यहां पर अब आपको format यहां दोस्तों दिखाने लग जाएगा automatic मलब किस format में इस photo को share करना चाहते हैं माल लीजिए most compatible में करना चाहता हूँ तो यहां पर most compatible select करूँगा क्योंकि ऐसा मैंने देखा कि कभी कब ऐसा हो जाते कि android phones में most of the photos या कुछ नहीं चलती है चीजे बट automatic रहने दीजिया तो कोई दिक्कत नहीं है प्लस जो most important चीजे नहीं हो यहां पर location से related है अगर आप इस photo की location off कर देंगे ना तो मतलब क्या होता है कि iPhone में अगर आप airdrop करते हैं किसी को photo तो उसकी exact location भी उस photo की अगर own होती है तो वह भी चली जाती है तो यहां पर location off कर सकते है है डन कर सकते हैं अब यहां पर location include नहीं होगी शेयर करते टाइम यहां पर आप देख सकते हैं आपको मैं इसको इस तरीके से प्रेस करके रखूंगा एंड यहां पर add to sticker को option आ चुका है अब मैंने इस photo को दुबारा से sticker के अंदर add कर लिया अच्छा लग रहा है एड़ जानकारी है यहां पर वह देख सकता है जैसे कि look up plants plants को देखना चाहता हूं अब यह मुझे आस पास की यह निकल रहे हैं यह मुझे बता देगा कि यह जानकारी देगा इस particular plants के बारे में कि क्या है क्या नहीं है यहीं पर विकीपीडिया खोल के बता आप इस photo को edit करने कि आप shapes को edit कर सकते हैं example के तोर पर आरो डालता हूं इस तरीके से एरो डाला मैंने और यहां पर इसकी मैंने border डाल दिया जी वाइट ठीक है border वाइट डाल दिया color मैंने डाल दिया इसका black इस तरीके से यहां पर यह मेरा एक arrow बन गया मैं सो कहीं भी उठा कि इस तरीके से वही वाला फीचर आगया सारा फोटो के अंदर आफ सारी चीज़े कर सकते हैं जब कुछ गलत हो जाए एडिट पर जाओ रिवर्ट टू ओरीजिनल कर तो जैसी थी फोटो वैसी हो जाए जब आप अपने आइफोन को चार्जिंग पर लगाते हो एंड उसको इस तरीके से सेंड लेते हैं एंड इसे करके लगा देते हैं प्लस चार्जिंग भी हो रहा है तो ती सेकेंड के अंदर फोन इस तरीके से स्क्रीन बन जाए उसकी जिसको कर सकते हो नेक्स्ट लेवल कस्टमाईजेशन कर सकते हो वह सेटिंग और देखनी के लिए कि आपको आईफोन में आइफोन के अनदर आइड उसको इस तरीके से आपको इस पोजिशन में रखना है 30 सेकेंड के बाद आपकी यह स्टेंड वाइब मोड में लग जाएगा फोन आपकी आइफोन की स्क्रीन कुछ इस तरीके से हो जाएगी सफारी के अंदर भी न बहुत जादा चेंजीज हो बुइस प्रोफाइल के अंदर दो टैब ओपन ऊपन है अब एक मेरी और प्रोफाइल जिसके अंदर आठ टैब यहां पर ओलरेड़ी ऊपन है वह आपको बताता हूं फिरिप करना कुछ एस तरीके से एंड यहां पर इन प्रोफाइल को नियाँ नाम दिया गया है जिसको बोलते हैं empty groups tab इस पर click करना है and अब आप इस profile का नाम दे सकते हैं जैसे GUEST मैंने guest नाम दे दिया and save कर दिया तो अब एक guest के नाम से profile बन गए मैं इसमें कुछ भी search करूँगा मैं हाँ पर simply simply अपनी profile change करूँगा and मैं सारी चीज़े good to go histories को लेके जो आप इस तरीके से history पर click करेंगे ना history पर click करते करते यहाँ पर आप अपनी सारी history को collapse कर सकते हैं कुछ इस तरीके से यह देखिए मैंने इसको ऊपर किया and यहाँ पर collapse करके मैं अपनी सारी particular day की इवनिंग की सारी history देख सकता हूं कि मुझे किसी की तारीक की history पर जाना होगा मालों मैं 16 September की history पर जाता हूं अब यहाँ पर कोई भी application का नाम लिखेंगे वह यहाँ पर आपके आईफोन में होगी तो यहाँ पर शो हो जाएगे नहीं होगी तो भी शो हो जाएगी एक्जामपल के तौर पर अगर मालीजे कोई application का नाम ले लेता हूं मैं यहाँ पर मिंत्रा ठीक है यह application यहाँ पर शो हो गई एंड मैं directly यहीं से गो कर सकता हूं क्लिक करके ओपन कर सकता हूं अब यहां से अगर वह application डाउनलोड नहीं है आपके फोन में वह भी सर्च कर सकते हैं आपको कोई भी आईफोन की सेटिंग के अंदर जाना है ना डिरेक्ट स्पोटलाइट सर्च में सर्च करना है जैसे मैंने वाइफाई लिखा तो वाइफा आपको अच्छे लगी है तो आने वाली वीडियो में इतनी जबर्दस ट्रिक्स लाने वाला हूं तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना तो स्यू सूनी नेक्ट वीडियो